Hello everyone, welcome to Joey's World, hope you all fine. आज की वीडियो में मैं आपको डीपीएस के Fee structure के बारे में आपसे बात करूंगी कि किस तरह से आप घर बैठे डीपीएस के किसी भी स्कूल, India में जो ओरिजिनल DPS SCHOOL है वहाँ का Fee structure किस तरह से पता लगा सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और मेरे channel पे नए हैं तो do subscribe to my channel और बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर दें। So DPS Delhi public schools all over India हैं, बट, uh, कई बार, uh, डीपीएस के नाम से कुछ और स्कूल्स खुल जा, खुले हुए हैं, मतलब कुछ नेम थोड़ा बहुत चेंज कर दे, कर दिया जाता है और जो डायरेक्ट अंडर, uh, डीपीएस सोसाइटी हैं उन स्कूल्स का पता करना हमें मुश्किल होता है। और जब हम, अ, Fee structure जानना चाहते हैं, एडमिशन प्रोसेस जानना चाहते हैं किसी स्कूल का, तो हमें गूगल पे हम सर्च करते हैं तो हमें ओरिजिनल डीपीएस का हम इस तरह से पता नहीं लगा सकते हैं। तो ये आपको किस तरह से पता आप लगा सकते हैं वही मैं आज आपको बताऊंगी। आपको सबसे पहले गूगल पे डीपीएस, डीपीएस सोसाइटी लिखकर सर्च करना है, तो जो वेबसाइट आपको मिलेगी वो ओपन करके आप, अ, उससे पता लगा सकते हैं। डीपीएस की वहाँ पे स्कूल्स की लिस्ट है, original DPS, core schools, अ, India में जो सारे स्कूल्स हैं, जो ब्रांचेज हैं, अब्रॉड India के बाहर जो स्कूल्स हैं डीपीएस के, उस सब की लिस्ट आपको मिलेगी। वहाँ पे आपको वेबसाइट्स मिलेंगी, यूआरएल मिलेगी, उस स्कूल का लिंक, वेबसाइट की लिंक आपको अवेलेबल होगी, उसे क्लिक करके आप उस स्कूल के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अभी आपको शो करूँगी किस तरह से आप, अ, इसको देख सकते हैं।
आपको गूगल पे डीपीएस सोसाइटी लिखना है। सो सबसे ऊपर आपको डीपीएस सोसाइटी का ये लिंक दिखेगा, dpsfamily.org, इस यूआरएल पे आपको क्लिक करना है। तो फिर ये जो डीपीएस सोसाइटी की वेबसाइट है ये खुल जाएगी। यहाँ पे आपको स्कूल्स, डीपीएस सोसाइटी ये सारा, अ, दिखेगा। आपको स्कूल्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको core schools, schools in India and schools in abroad दिखेगा। कोर स्कूल्स पे क्लिक करेंगे तो आपको जो कोर स्कूल्स हैं वो उसकी लिस्ट दिखेगी। टोटल यहाँ पे 12 कोर स्कूल्स हैं ऑल ओवर India, 12 कोर स्कूल्स हैं जो डायरेक्टली अंडर डीपीएस सोसाइटी के कंट्रोल में होती हैं। फिर आप बैक जाएंगे, फिर से स्कूल्स पर क्लिक करेंगे, फिर आपको स्कूल्स in India पे क्लिक करना है। तो आपको जितनी भी स्कूल्स हैं ऑल ओवर India जो ब्रांचेज हैं उसकी लिस्ट आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे स्टेट वाइज दिया हुआ है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में है, फर्स्ट ए बी सी ऐसे स्टार्ट है। तो असम के जितने असम में स्कूल्स हैं वो दिखेंगे आपको सबसे ऊपर, फिर आंध्र प्रदेश में जितने स्कूल्स हैं वो दिखेंगे, बिहार। उसके बाद आप जब सेकंड, अ, नंबर के पेज पे क्लिक करेंगे तो आपको फिर बिहार में जितने स्कूल्स हैं, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़ में जितने स्कूल्स हैं, गुजरात में जितने स्कूल्स हैं वो दिखेंगे। फिर आप जब पेज 3 पे क्लिक करेंगे, इसमें भी गुजरात के स्कूल्स दिखेंगे आपको, गुजरात के बाद हरियाणा, हरियाणा में जितने भी स्कूल्स हैं उनकी लिस्ट दिखेगी। Then number four, four, fourth page पे क्लिक करेंगे तो और जो हरियाणा में स्कूल्स हैं वो दिखेंगे आपको। फिर नंबर फाइव पे भी हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर जितने स्कूल्स हैं वो दिखेंगे आपको। नंबर सिक्स पे आप क्लिक करेंगे झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश। और जो देखिए वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है आपको साइड में, वेबसाइट का लिंक दिखेगा, उस वेबसाइट पे आप क्लिक करके डायरेक्टली उस स्कूल की वेबसाइट पे जा सकते हैं। फिर ये देखिए पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, फिर नाइन पेजेस, इसमें टेन पेजेस हैं कुल उत्तर प्रदेश के सारे स्कूल। अब मैं एक एक आपको लिंक खोल के दिखाऊंगी किस तरह से आप स्कूल्स को देख सकते हैं। देखिए मैंने डीपीएस इंदिरापुरम गाज़ियाबाद के स्कूल पे क्लिक किया है तो डायरेक्ट आप इस स्कूल की वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एडमिशन, Fee structure की सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। फिर आप बैक आएंगे स्कूल्स की लिस्ट में, स्कूल्स इन अब्रॉड अगर आपको चेक करना है तो आप स्कूल्स अब्रॉड देखेंगे। यहाँ पे जितने स्कूल्स बाहर हैं, बाहर की कंट्रीज़ में, वो दिख जाएंगे आपको कंट्री के नेम और उनकी वेबसाइट के साथ। यहाँ पे कुल एट स्कूल्स हैं जो बाहर हैं, India से बाहर, उनकी भी वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप सारे स्कूल्स देख सकते हैं।
सो, ये थी सारी जानकारी कि किस तरह से आप स्कूल्स का पता लगा सकते हैं, लिंक पर क्लिक करके वेबसाइट, ओरिजिनल वेबसाइट्स पर पहुंच सकते हैं DPS SCHOOL की, और वहाँ का जो है Fee structure और वहाँ का जो है आपका एडमिशन प्रोसेस पता लगा सकते हैं, वहाँ के फ़ोन नंबर्स का पता लगा सकते हैं और आपको कोई भी फेक स्कूल से बच सकते हैं और कोई भी मिस मिसगाइडेंस नहीं होगी, आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। तो ये था आज का वीडियो। आई होप कि आपके लिए हेल्पफुल होगा और पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो do hit the like button and do do share it with others. So that's it for today. Thank you so much for watching.